बॉलिवूड अभिनेत्री कंगना रनत और फिल्म इंडरस्ट्री में उनके सहकर्मियों के बीच जुबानी जंग जारी है और इस बार कंगना ने अभिनेत्री सोनम कपूर पर निशाना साधा है क्योंकि वह शुशांत मामले में आरूपी रिया चक्रवर्थी को अपना समर् जिन्हें कंगना ने स्मॉल टाइम ड्रगी कहकर बुलाया है कंगना ने गुरुवार शाम अपने सत्यापित अकाउंट से ट्विच करते हुए कहा माफिया बिम्बो ने अचानक मेरे घर की तराजदी के माध्यम से रिया जी के लिए नियाय मांगना शुरू कर दिया है मेर संगर्षों की तोलना किसी स्मॉल ट्राइम ड्रगी से ना करें जो अपने दम पर स्टार बने सक्ष के टुकडों पल पल रही हैं ऐसा करना बंद करें दरसल बीमसी द्वारा अवेद निर्मान का आरोप लगाते हुए कंगना के दफ्तर को नुकसान पहुचाई जाने के मा कंगना के ओफिस में तोलफोर के निंदा करती हूं रिया के खिलाफ उत्पीडन और दूर्विहवार के निंदा करती हूं मैं यहां किसी का पक्ष नहीं ले रही हूं जो सही है उस पर बात रख रही हूं याद रखें कि ऐसा आपके सांथ भी हो सकता है